Hello friends, VUSport match preview में आपका फिर से स्वागत है। अफगानिस्तान बनाम Pakistan second T20I धमाकेदार गेम होगी और ये preview भी काफी मजेदार है। इस fantasy preview में हम देखेंगे प्लेयर्स के venue records, top picks, differential options and captaincy choices. इस fantasy preview के प्रायोजक हैं Vision11, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।
Baby, I'll always care for you.
Umran.
अब जिसने भी Vision11 पे टीम बनाई है, असली केयर तो वही करेंगे। Download Vision11। इस खेल में वित्तीय जोखिम तत्व हैं और इसकी आदत पड़ सकती है। कृपया जिम्मेदारी से अपने जोखिम पर खेलें।
बात करें इस गेम की दोस्तों तो अफगानिस्तान के लिए काफी हिस्टोरिक मोमेंट था, पाकिस्तान को हराया है पहली बार और ये मोमेंटम कोशिश ये पूरी करेंगे कि आगे सीरीज में भी बरकरार रखें। पाकिस्तान के यंग प्लेयर्स के लिए एक अच्छा खासा टेस्ट था बिकॉज स्लोअर विकेट पे जो अग्रेसिव नेचर है वो शायद इनको कर्ब करना पड़ेगा। शारजा की जो पिच थी ये वैसी पिच थी जहां पे काफी टर्न हो रहा था, इसीलिए बहुत जरूरी है कि मैच के पहले आप देखना कि कौन सी विकेट यूज हो रही है एंड अकॉर्डिंगली अगर स्लो विकेट हो तो आप चेंज कर सकते हो, बैटिंग विकेट हो तो you can make changes and ये ध्यान रखते हुए ही आप अपनी टीम बनाना। चलिए दोस्तों बात करते हैं एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की। तो अफगानिस्तान की तरफ से once again we are not expecting any changes. Gurbaz and Zadran रहेंगे टॉप 2 पर, नाइब नंबर 3 पर, नाबी 4 पर, जदरान नजीबुल्ला जदरान नंबर 5 पर, Karim Janat at 6, Omarzai at 7, Rashid Khan at 8, Naveen ul Haq 9 पर, फरूकी एट 10 एंड मुजीबुर रहमान रहेंगे नंबर 11 पर। पाकिस्तान की बात करें तो यहां पर एक चेंज हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि फहीम अशरफ या जमान खान की जगह पर मोहम्मद वसीम जूनियर को शायद इस टीम में जगह मिल सकती है। इसके अलावा we are not expecting any change in the Pakistan 11। चलते हैं दोस्तों, देखते हैं दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड की। तो अफगानिस्तान के सामने वो ऑल इंपॉर्टेंट विन आ चुकी है। अब तक ये दोनों खेले हैं 4 बार, जिसमें से पाकिस्तान 3 बार जीती है और एक गेम अफगानिस्तान जीती है। इस वेन्यू की बात करें तो शारजा क्रिकेट स्टेडियम में लास्ट 10 गेम्स अगर हम देखें तो टीम बैटिंग फर्स्ट 5 बार जीती है और टीम चेस करते हुए 5 बार। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर यहां पर रहा है 156 का और जैसे हमने देखा था पिछले गेम में स्पिनर्स को मदद जरूर मिली थी, बट आपको देखना जरूरी है कि कौन सा विकेट यूज हो रहा है इस पर्टिकुलर गेम के लिए एंड अकॉर्डिंगली थोड़ा सा शायद तो चेंज हो सकता है, पर अदरवाइज ये दिखाई दे रहा है जरूर कि ये पेसर्स को यहां पर इतनी मदद नहीं मिलती जितनी यहां पर स्पिनर्स को मदद मिल रही है। चलिए दोस्तों देखते हैं प्लेयर्स के वेन्यू रिकॉर्ड्स की। तो पाकिस्तान बैटर्स के टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स अगर हम देखें इस पर्टिकुलर वेन्यू पर, शादाब खान 11 इनिंग 128 रन, इमाद वसीम 12 इनिंग 106 रन, मोहम्मद नवाज 12 इनिंग 100 run, Faheem Ashraf 6 innings 42 run, Iftikhar Ahmed 2 inning 31 run और शान मसूद ने यहां पर एक इनिंग में 18 रन बनाए हैं। अफगानिस्तान के बैटर्स के टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स यहां पर देखें तो काफी क्रिकेट खेलते हैं यहां पर। 29 इनिंग्स में मोहम्मद नाबी ने 561 रन बनाए हैं, नाजिबुल्ला जदरान के 19 इनिंग में 384 run, Rahmanullah Gurbaz 9 innings 239 run, Rashid Khan 15 inning 237 run, Karim Janat ने यहाँ पे एक सौ बासठ रन बनाए हैं 11 इनिंग्स में, गुलबदीन नाइब ने 18 इनिंग्स में 159 रन बनाए हैं यहाँ पर, इब्राहिम जदरान के हैं 126 रन 5 इनिंग में और उस्मान घनी ने भी यहाँ पर 6 इनिंग में 122 रन बनाए हैं। फिफ्टीज की बात करें अब तक तो यहाँ पर इस वेन्यू पर नजीबुल्ला जदरान, गुरबाज और राशिद खान तीनों ने एक बार 50 प्लस स्कोर किए हैं।
पाकिस्तान के बॉलर्स के रिकॉर्ड देखें इस वेन्यू पर तो शादाब खान 18 इनिंग्स में 17 विकेट्स हैं, फहीम अशरफ के 8 इनिंग में 15 विकेट हैं, मोहम्मद नवाज के 17 इनिंग्स में 15 विकेट, इमाद वसीम की बात करें तो 13 इनिंग 13 विकेट, नसीम शाह के 3 इनिंग में 4 विकेट और इफ्तिखार अहमद यहां पर 2 इनिंग में 2 विकेट ले चुके हैं। पिछले गेम के हीरो एहसानुल्लाह एक इनिंग में 2 विकेट ले चुके हैं और ये आप नाम भूलिएगा नहीं, आगे चल के भी इनके ऊपर काफी बात करेंगे। Afghanistan के बॉलर्स की बात करें T20 रिकॉर्ड जिस पर्टिकुलर वेन्यू पर राशिद खान 23 इनिंग्स 32 विकेट्स, नाबी 35 इनिंग्स 27 विकेट्स, मुजीबुर रहमान 16 इनिंग में 26 विकेट हैं इनके, गुलबदीन नाइब के 15 इनिंग में 14 wicket, Karim Janat 9 innings 12 wickets, Farid Ahmad 10 inning 10 wicket, Naveen ul Haq 13 inning में 9 विकेट ले चुके हैं यहाँ पर और फजल हक फरूकी यहाँ पर 4 इनिंग में 5 विकेट चटका चुके हैं। चलते हैं दोस्तों, बात करते हैं अब टॉप पिक्स की फ्रॉम पाकिस्तान। नंबर वन पर आते हैं शादाब खान, जो कि कैप्टन भी हैं, ऑलराउंड वैल्यू देते हैं आपको और अपने पूरे कोटा ऑफ ओवर से करके जाएंगे। पिछला गेम का पिच अगर आप देखोगे तो काफी स्लो था और ऐसे स्लो विकेट पर शादाब खान काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और हो जाते हैं अपने अगले टॉप पिक जो कि है इमाद वसीम, जो भी ऑलराउंड वैल्यू आपको देंगे। Afghanistan की जो टीम में आप देखोगे तो काफी सारे राइटीज हैं, बैटिंग फॉर्म इनका काफी बढ़िया था पीएसएल में और इस स्लो विकेट पर अगर वो यूज हो रही है तो इमाद वसीम फिर से काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। थर्ड टॉपिक में आते हैं दोस्तों एहसानुल्लाह, जिनका ड्रीम डेब्यू था, अपनी पहली ओवर इंटरनेशनल क्रिकेट की 2 विकेट चटकाए उस गेम में, काफी बढ़िया डिसिप्लिन बॉलिंग इन्होंने करी और पीएसएल के सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर भी थे। आपकी टीम के एक मस्ट हैव पिक हो जाएंगे। Mohammad Haris is the fourth top pick from Pakistan, opener हैं और ऐसी विकेट पे जहां पर मिडल ओवर्स में रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और प्लस सामने राशिद खान आ जाते हैं, तो ऐसी जगह पर मोहम्मद हारिस को अगर आप पिक करोगे तो एडवांटेज ये है कि ऊपर के 6 ओवर्स में इनके रन आपको फायदा दिला सकते हैं। चलते हैं दोस्तों, बात करते हैं top picks from Afghanistan. Number one पर आते हैं राशिद खान। पिछला गेम काफी बढ़िया था, वेन्यू रिकॉर्ड इनके फेवर में है और पाकिस्तान की जो यंग लाइनअप है उसके सामने ये काफी लीथल साबित हो सकते हैं। इस वेन्यू पर 50 भी स्कोर करा है, बैटिंग के साथ ये आपको वैल्यू दे सकते हैं एंड हेंस एक टॉप पिक बन जाएंगे फॉर दिस गेम. मोहम्मद नाबी पिछले गेम के हीरो, ऑलराउंड वैल्यू आपको दे सकते हैं और ये हैं हमारे second top pick from Afghanistan. काफी सेंसिबल बैटिंग करी थी पिछले गेम में, बॉलिंग के थ्रू भी कंट्रीब्यूशन दिया था और वेन्यू एक्सपीरियंस भी इनके फेवर में है, तो ऐसे एक्सपीरियंस प्लेयर्स को हम अपनी तरफ से पूरा बैक करेंगे और इस गेम में अपनी टीम में जरूर रखेंगे। फजल फरूकी की बात करें तो ये नई बॉल से भी बॉलिंग कर रहे हैं, डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं और पाकिस्तान जब अटैकिंग क्रिकेट खेलेगा वहां पर फरूकी जैसे बॉलर्स को विकेट मिलने के काफी चांसेस बन जाते हैं। नाजिबुल्लाह ज़दरान की बात करें तो ये है fourth top pick from Afghanistan. सामने अगर आप देखोगे तो एक लेग स्पिनर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, मिडल ओवर्स में जो आएंगे और इनके फेवर में ये मैचअप चले जाते हैं एंड हेंस नजीबुल्लाह ज़दरान को हम बैक कर रहे हैं as a top pick for this game. चलते हैं दोस्तों डिफरेंशियल पिक की तरफ और यहां पर दो नाम आपकी तरफ आएंगे। फर्स्ट है साइम अयूब जो कि पाकिस्तान के ओपनर है। जैसे हमने डिस्कस करा था मोहम्मद हारिस के केस में भी, पावर प्ले में जो रन्स बनेंगे जितनी तेजी से बन सकते हैं, उसके बाद मिडिल ओवर्स में रन्स बनना स्लो विकेट पर बहुत मुश्किल हो सकता है and hence we are backing Saim Ayub to come good और एक अच्छा खासा डिफरेंशियल साबित हो सकते हैं। Zaman Khan is the second differential pick हमारी तरफ से। पिछला गेम बॉलर्स का था, हमने देखा कैसे बॉलर्स ने मल्टीपल विकेट्स पिक करे हैं और यदि सेम चीज होती है इस गेम में तो हम फिर से जमान खान को पक्का बैक करेंगे।
यॉर्कर्स बढ़िया डालते हैं, चेंज अप्स डालते हैं अपनी बॉलिंग में, स्लोअर वन यूज करते हैं एंड हेंस जमान खान काफी बढ़िया डिफरेंशियल साबित हो सकते हैं। प्लस ये डेथ में भी बॉलिंग करते हैं, तो क्यों हम इनको बैक ना करें as a good differential in this game. चलते हैं दोस्तों सेफ कैप्टनशिप की तरफ और यहां पर जो तीन नाम आएंगे आपके पास, तीनों के पास एबिलिटी है to contribute with the bat and ball both. Rashid Khan, Shadab Khan and Mohammad Nabi. हमने देखा है कि इस विकेट पर अगर स्पिन को हेल्प मिल रही है, स्लोअर विकेट है, तो ये तीनों बढ़िया धमाका कर सकते हैं। प्लस बैटिंग वाली वैल्यू भी आपको पक्का मिलेगी। डिफरेंशियल कैप्टनशिप की बात करें तो वहां पर हम इहसानुल्लाह को बैक करेंगे, जिसने पिछले गेम में दिखाया था कि इनकी पेस कितना लीथल साबित हो सकती है। पहली ही ओवर में दो विकेट चटकाए थे और once again we will back him as a differential captaincy option, specially अगर पाकिस्तान बॉलिंग फर्स्ट करेगी तो। हमारे सेकंड डिफरेंशियल पिक बन जाते हैं इमाद वसीम। जैसे हमने कहा था कि विकेट अगर स्लो हुई तो इनको सूट करेगी। Afghanistan की बैटिंग लाइनअप में काफी राइट हैंडर्स हैं और बैटिंग की एबिलिटी भी इनके पास है, जिसका यह मतलब है कि ये रन के थ्रू भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे top picks, differential option, safe captaincy choices and differential picks. अब बात करेंगे हमारी बेस टीम की जो कि बनेगी Vision11 पर। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। याद रखिएगा Final टीम आपको मिलेगी हमारी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको ज्वाइन करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं अब बेस टीम की। तो मोहम्मद हारिस को हमने पिक किया हुआ है, जैसे हमने डिस्कस भी करा था वीडियो में इसके पहले। वी आर एक्सपेक्टिंग कि ये रन बना सकते हैं। रहमानुल्लाह गुरबाज भी एक बहुत तगड़े पिक हैं एज अ विकेट कीपर। अगर आप चाहो तो हैरिस की जगह पे पिक कर सकते हो, स्पेशली अगर गुरबाज कीपिंग भी करेगा। अगर जजाई नहीं खेलते हैं, गुरबाज कीपिंग करते हैं, तो डेफिनेटली वो आपके कीपर होने चाहिए। बैटिंग सेक्शन में सईम अयूब को हमने फिलहाल पिक करा हुआ है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो नाबी है, इमाद वसीम है और शादाब खान है। बॉलिंग सेक्शन में अगर चलेंगे तो फरूकी को पिक किया है, इहसानुल्लाह को पिक किया है और राशिद खान को हमने पिक करा हुआ है। ये हो गए दोस्तों हमारे प्लेयर्स फॉर दिस गेम। अब आप देखोगे प्लेयर नंबर नाइन एंड टेन को दो बैटर्स ही होना पड़ेगा। यदि पाकिस्तान बैटिंग फर्स्ट कर रही है तो आप ए शफीक को पिक कर सकते हो और उनके साथ आप आई जदरान या एन जदरान में से किसी को भी बैक कर सकते हो। यदि अफगानिस्तान बैटिंग फर्स्ट कर रही है, इन विच केस एन जदरान को हम बैक करेंगे और उनके साथ फिर आप ताहिर या शफीक दोनों में से किसी को पिक कर सकते हो। अब जो इलेवेंथ प्लेयर रहेंगे दोस्तों, वहां पर आप अगर पाकिस्तान बॉलिंग फर्स्ट कर रही है तो उनके एक एडिशनल प्लेयर को आप ले सकते हो। वहां पर अगर आप चाहो तो नसीम शाह को ले सकते हो, जमान खान को ले सकते हो या मोहम्मद वसीम जूनियर स्टार्ट करते तो उनको भी आप बैक कर सकते हो। अगर अफगानिस्तान बॉलिंग फर्स्ट कर रही है तो मुजीबुर रहमान या नवीन उल हक दोनों में से किसी को भी आप बैक कर सकते हो, डिपेंडिंग ऑन आपकी जो भी रीडिंग हो और पिच पे जो भी आपको पता चले कि ये पिच किसको सपोर्ट कर सकती है। तो दोस्तों ये था हमारा preview. याद रहे Final टीम मिलेगी हमारी टेलीग्राम चैनल पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड करना मत भूलिएगा। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट गेम के fantasy preview के साथ, तब तक के लिए अलविदा।